हेलो दोस्तों, तो आज मैं आपको aws software के बारे में बताने वाला हूँ। aws का फुल फॉर्म होता है अमेज़ॉन वेब सर्विसेज। ये 2006 में फाउंड की गई थी। ये अमेज़ॉन की ही एक पेरेंट कंपनी है। ये सबसे पहली कंपनी थी जिसने जिन्होंने क्लाउड सर्विसेज स्टार्ट की थी। इस वजह से ये मार्केट में लीडर है, because ये रेगुलरली खुद को अपडेट भी कर रहे हैं और इन्होंने काफ़ी कॉस्ट इफेक्टिव भी रखा है अपने सर्विस को। सो अब बात करें cloud computing और क्लाउड सर्विसेज की, तो दोस्तों इसमें आपको एक आईडी और पासवर्ड मिलता है। इसमें एक वर्चुअल सिस्टम की तरह होता है, यानी आप अपने सिस्टम से ही लॉगिन करते हो, बट वो लॉगिन होता है एक सर्वर पे जाके, ठीक है। यानी आप जो भी काम करते हो, जो भी आपका डेटा होता है वो वर्चुअली स्टोर होता है किसी और प्लेस पे। तो इन शॉर्ट कंपनीज इसको क्यों इतना प्रिफर करती हैं क्लाउड सर्विसेज को, कोई भी IT company. In short अगर वो लैपटॉप खो भी गया जो आप यूज़ कर रहे हो, तो जो डेटा है वो software को कुछ नहीं होगा, क्योंकि वो वर्चुअली एक सर्वर पे स्टोर रहता है। तो इसका यही सबसे ज़्यादा बेनिफिट है। और इंडिया में 70% ऑफ IT companies aws का क्लाउड सर्विस यूज़ करती हैं। अब जान लेते हैं इसकी एलिजिबिलिटी और रिक्वायरमेंट। सो दोस्तों, आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, चाहे आप किसी भी डोमेन से हो ग्रेजुएट, और आपका कम्युनिकेशन स्किल और इंग्लिश थोड़ा अच्छा हो तो अच्छी बात है। ऐसा कंपलसरी नहीं है, बट ये आपको बेनिफिट होगा इससे। और इसकी सैलरी की बात करें तो fresher की सैलरी 3 टू 8 लाख के रेंज में होती है, बट ये डिपेंड करता है आपका वर्क लोकेशन क्या है, सेकंड आपकी कंपनी की साइज़ क्या है, मिड साइज़ कंपनी है, लार्ज साइज़ है, उस पर भी डिपेंड करता है। और दोस्तों इसके Future Scope की बात करें तो जैसा कि मैंने बताया, aws जो अमेज़ॉन की कंपनी है वो सबसे पहली ऐसी कंपनी थी जिन्होंने क्लाउड सर्विसेज स्टार्ट की थी। उस वजह से वो लीडर है, because वो रेगुलरली खुद को इम्प्रूव कर रहे हैं और उन्होंने अपने सर्विस को ऐसा बनाया है कि जो भी उनके यूज़र्स थे वो स्विच नहीं करना चाहते, because engagement काफ़ी अच्छा रखा है उन्होंने और सर्विसेज अच्छी प्रोवाइड कर रहे हैं। So then there is no reason to move, okay, उस कोई रीज़न ही नहीं बनता। एंड इसके जो कंपटीटर्स हैं, माइक्रोसॉफ्ट का आरजू हो गया और गूगल का क्लाउड है, अलीबाबा का क्लाउड है, आईबीएम का क्लाउड है, बट स्टिल ये लीडर है एंड I think ये लीडर ही रहेगा because ये रेगुलरली काफ़ी अच्छे से इम्प्रूव कर रहे हैं। एंड बात करें इसकी ट्रेनिंग की, अगर आपको सीखना है तो इसकी ट्रेनिंग की कॉस्ट मेरे हिसाब से 40-50 के के अंडर ही होनी चाहिए, आप वहाँ से ही करें। एंड मैं इसकी ट्रेनिंग के लिए एक फ्री सोर्स भी आपको चैनल के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। ये वीडियो के, सॉरी, चैनल के डिस्क्रिप्शन में नहीं, ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर लेना। बट दोस्तों ट्रेनिंग के लिए मेरा हमेशा ये सजेशन होता है कि ट्रेनिंग एक Training Institute से करें, ना कि ऑनलाइन वेबसाइट से। अब इंस्टीट्यूट से आप ऑनलाइन भी कर सकते हो, ऑफलाइन भी कर सकते हो, आपकी चॉइस है। बट इंस्टीट्यूट से करने का रीज़न क्या है, because आपको एक मेंटरशिप मिलती है, एक गाइडेंस मिलती है, आपका जो लॉजिक होता है लॉजिक क्लियर होता है। क्योंकि इंटरव्यू में क्या होता है, अगर आपने मे बी ऑनलाइन पढ़ा होगा तो ओनली 10% ऑफ चांसेस हैं कि आपका सिलेक्शन, मतलब आप सीख लो और अच्छे से सिलेक्शन भी हो जाए, क्योंकि आपके लॉजिक क्लियर नहीं होते। आपने ऑनलाइन पढ़ लिया होता है बट लॉजिक क्लियर नहीं होते। इसलिए मैं सजेस्ट करूँगा कि Training Institute को प्रेफर करें।
अब इसके certification की बात करें दोस्तों तो इसकी certification चार कैटेगरी में डिवाइडेड है। एक तो इसका फाउंडेशनल सर्टिफिकेट हो गया, दूसरा एसोसिएट हो गया, तीसरा प्रोफेशनल certification हो गया और चौथा स्पेशलिटी certification हो गया। सो एज अ fresher आपको फाउंडेशनल और एसोसिएट लेवल के certification ही करने हैं। बाकी प्रोफेशनल और स्पेशलिटी एक बार आप इंडस्ट्री में इन हो गए तो अपने आप को अपग्रेड करने के लिए वो आगे जाके कर सकते हो। एंड इन द लास्ट एक बोनस पॉइंट कहूँ तो इसको सीखने से लेके जॉब लेने तक की जर्नी में be a open minded person, एक ओपन माइंडेड पर्सन बने रहें। आपको ट्रेनिंग के दौरान कुछ ना आए तो ज़रूर पूछें एंड प्रोफेशनल से भी कनेक्ट करते रहें। एंड जॉब के वक्त जब आप इंटरव्यू भी देते हैं तो जो इंटरव्यूअर है उनसे फीडबैक कलेक्ट करते रहें। तो ये करने से जो आपकी जर्नी होगी वो काफ़ी स्मूथ हो जाएगी और चांसेस ज़्यादा होंगे। तो आशा करता हूँ कि aws के रिलेटेड मोस्ट प्रोबेबली मैंने सारे डाउट क्लियर किए होंगे। फिर भी कुछ आपके क्वेश्चंस रह गए हों तो आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर पूछना, मैं आंसर करने का पूरा ट्राई करूँगा। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।